हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। अगर आप लोग UPSC, BPSC, NTPC, एसएससी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इसमें Indian Geography से जुड़े हुए क्वेश्चंस मैं आप सभी के लिए लेकर के आया हूं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन के सेशन को। तो हमारा पहला क्वेश्चन है आज का कि की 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 Which among the following rivers originate from the Amarkantak, यानी कि कौन सा रिवर इसमें से ओरिजिनेट कहां से हो रहा है? अमरकंटक से। तो अमरकंटक से, अमरकंटक को नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहा जाता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? नर्मदा। बाकी बेतवा, माही या ताप्ती ये नहीं होगा, सही ऑप्शन हो गया नर्मदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, where on the earth is located Sirohi point? Sirohi point earth पे कहां है? पृथ्वी पे ये जगह कहां है? नॉर्थ पोल पे है, इंडियन ओशियन में है, कैरेबियन सी में है या अंटार्कटिका में है? तो ऑप्शन बताने से पहले सिरोही पॉइंट के बारे में बता दें कि ये नाम रखा गया है गिरिराज सिरोही। गिरिराज सिरोही के नाम पे ये रखा गया है। ये हमारे वैज्ञानिक हैं, स्टडी करते हैं और ये नाम अमेरिका ने दिया है। ऐसा इसलिए दिया है क्योंकि गिरिराज सिरोही जी ने अंटार्कटिका में करीब 100 दिन रह करके वहां पे रिसर्च किया था, तो इसलिए उस लोकेशन का नाम सिरोही पॉइंट रख दिया गया गिरिराज सिरोही जी के नाम पर। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is the largest wool producing state of India? सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन कहां होता है? तो ऊन से क्या होता है? गर्मी। गर्मी सबसे ज्यादा कहां लगता है कि इसमें होता होगा? राजस्थान में। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? राजस्थान इसका। हरियाणा, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश नहीं होगा, सही ऑप्शन राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Thummalapalli mine which is considered to have one of the world's largest reserve of 1.5 lakh ton uranium, यानी कि थुमलपल्ले जगह का नाम है, थुमलपल्ले जगह का नाम है जहां की अनुमान लगाया जा रहा है कि डेढ़ लाख टन, मतलब ये नेक्स्ट लेवल बहुत बड़ी मात्रा में यूरेनियम है। किस स्टेट में ये अवेलेबल है या प्रेजेंट है? कर्नाटका में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में या केरला में? तो इसका सही ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। जो आपका थुमलपल्ले है वो आंध्र प्रदेश में है और यहाँ बहुत बड़ी मात्रा में यूरेनियम पाया गया है। यूरेनियम का यूज क्या है? तो यूरेनियम का यूज न्यूक्लियर रिएक्टर बनाने में, जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है, या उसका यूज एटम बम बनाने में भी किया जाता है। यूरेनियम के दो आइसोटोप हैं, एक है आपका यूरेनियम 235 और एक है आपका यूरेनियम 238 जो यूज़ में आता है वो है यूरेनियम 235 लेकिन इसकी मात्रा नेचर में बहुत कम है। अगर कहीं पे मान के चलिए कि जो भी मिल रहा परसेंटेज में अगर बात करें तो 99.3 परसेंट ये आपका बेकार वाला यूरेनियम है और मात्र 0.7 परसेंट ही आपका केवल क्या है, काम का यूरेनियम होता है। तो इतनी बड़ी मात्रा में यूरेनियम मिला है और जो है एक किलो यूरेनियम, अगर आप एक किलो यूरेनियम जला रहे हैं तो वो करीब करीब जो है 24-25 लाख किलो कोयला के बराबर एनर्जी बनाता है। यानी सोच लीजिए कि अगर डेढ़ लाख टन यूरेनियम मिला है तो कितना ज़्यादा जो है एनर्जी ये बना सकता है। तो भारत के लिए जो है आने वाला समय बेहतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following dam is not built on Chambal river Chambal river पे कौन नहीं बना हुआ है? तो देखिए एक एक करके हम लोग बात करते चलते हैं। जो सबसे पहले जवाहर सागर डैम के बारे में बात करते हैं। जवाहर सागर डैम कहाँ है? तो ये बना हुआ है कोटा में। कहाँ है? कोटा में, राजस्थान में है ये। फिर आपका राणा प्रताप कहाँ होगा? कहाँ लगता हो सकता है? राजस्थान में ही है। ये भी आपके राजस्थान में है। फिर आपका गांधी सागर ये कहाँ है? ये आपका है आ, क्या कहते हैं, मध्य प्रदेश में। मंदसौर है जगह का नाम, मंदसौर, और एमपी में है ये। तो बच गया कौन? इंदिरा सागर डैम। तो यही इसका सही ऑप्शन है। ये नर्मदा नदी पर बना हुआ है और ये तीनों चंबल पे बना हुआ है। गांधी सागर, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर, दोनों ये तीनों चंबल पे बना हुआ है और इंदिरा सागर नर्मदा के ऊपर बना हुआ है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा इंदिरा सागर डैम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। Which of the following tree species in Himalayan region was held responsible for the frequent forest fire? यानी कि हिमालयन रीजन में पाया जाने वाला ये सारा पेड़ है, कौन है जो कि जंगलों में आग लगने के लिए मतलब बहुत मशहूर है कि उसके वजह से जंगलों में आग बहुत जल्दी से लग जाती है। व्हाइट ओक, रोडोडेंड्रॉन, चीर पाइन या टीक। तो देखिए आपको बताते चले इसका सही ऑप्शन है चीर पाइन। लेकिन चीर पाइन के बारे में आप जान लीजिए कि इसकी जो लकड़ी है, इसकी जो लकड़ी होती है, वुड होती है, ये आसानी से नहीं जलता है। इसकी लकड़ी नहीं जलती है आसानी से। इसमें एक जो है लिक्विड पाया जाता है, इसमें एक लिक्विड टाइप का जो है मटेरियल पाया जाता है, वो बड़ी आसानी से आग पकड़ लेता है। और इसी पेड़ के गिरे हुए जो पत्ते होते हैं, जो सूखे हुए पत्ते होते हैं, वो पहले जलना शुरू करते हैं, वो आसानी से जलने लगते हैं और उसके बाद इस पेड़ में जो है पाया जाने वाला जो लिक्विड है वो जलने लग जाता है। इसके वजह से पूरे जंगलों में आग लग जाती है। तो चीर पाइन जो है इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, जंगलों में आग, हिमालयन रीजन में चीर पाइन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the total number of oil refineries situated in Assam? Assam में चार ऑयल रिफाइनरीज हैं। कितने हैं? चार। इसलिए आसाम को मदर ऑफ ऑयल रिफाइनरीज भी कहा जाता है। Next question, which of the following is famous pear shaped lake? Pear shape, देखिए ये जो आप देख रहे हैं एक फल होता है जिसका नाम है पियर, इस शेप में ही वो फल होता है, ऐसा ये जो शेप है। तो ये कौन सा लेक है पियर शेप लेक में जो है हिमालयाज में ये पाया जा रहा है, मौजूद है। भीमताल है, नैनीताल है, नाकुचिया ताल है या सात ताल है? तो इसका सही ऑप्शन है नैनीताल। ये जो झील है कौन सा झील है? नैनीताल झील है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is longitudinal difference between eastern and western point of India? India का अगर आप जो है देखेंगे तो इस तरीके से कुछ भारत का मैप है, नक्शा इस तरीके से होता है कुछ जो है मोटा मोटी अगर जो हम लोग बनाते चले तो मतलब ये जो एग्जैक्ट तो नहीं बनाए हैं अभी, मोटा मोटी बनाए, ऐसा है मान के चलिए भारत का ये नक्शा है। तो बोल रहा है कि which of the following longitudinal difference between eastern and western point of India? Eastern point इधर है, वेस्टर्न पॉइंट इधर है, दोनों के बीच में कितने डिग्री का डिफरेंस है? तो दोनों के बीच में है 30 डिग्री का अंतर है दोनों के बीच में। इसीलिए इधर एक स्टेट प्रेजेंट है जिसको अरुणाचल प्रदेश कहते हैं, उधर सनराइज जल्दी होता है और इधर गुजरात में सनराइज देर से होता है, और इसमें करीब करीब दो घंटे का अंतर है, क्योंकि हर एक डिग्री पे चार मिनट का अंतर जो है टाइम में देखा जाता है टाइम जोन के हिसाब से। तो दोनों में 30 डिग्री का अगर अंतर है तो 30 गुने चार यानी 120 मिनट, 120 मिनट यानी दो घंटा। यानी अगर यहाँ चार बजे जो है सनराइज होगा तो यहाँ पे छह बजे सुबह में जो है सनराइज होगा, दो घंटे पीछे चलता है टाइम जो है इंडिया के अंदर में, इंडिया का ईस्टर्न और वेस्टर्न पार्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, माउंट आबू कहाँ है? Is located in which of the following state of India? Mount Abu बहुत अच्छा हिल स्टेशन है, लोग घूमने जाते हैं। कहाँ है? राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में या कर्नाटका में? और इसका सही ऑप्शन है राजस्थान। माउंट आबू कहाँ है? राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following beach of Kerala is also known as Tipu Sultan beach? Kerala के किस बीच का नाम टीपू सुल्तान बीच भी है? ऑप्शन है पयम्बलम बीच, मिनकुन्नू बीच, कोल्लम बीच या सद्दाम बीच। तो इसका सही ऑप्शन है सद्दाम बीच या सद्दाम बीच जो कहिए, इसका सही ऑप्शन यही है। इसको टीपू सुल्तान बीच के नाम से भी जानते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not associated with river Brahmaputra? Brahmaputra नदी से किसका कोई रिलेशन नहीं है? तो देखिए सैंगपो, तिब्बत में ब्रह्मपुत्रा नदी को सैंगपो ही कहते हैं। दिहांग भी जो है ब्रह्मपुत्रा नदी के जो है गौ को ही कहा जाता है। तो अब ले देख के लग रहा है कि कोसी ही है जिसका कोई लेना देना नहीं। कोसी कहाँ बिहार में है, ब्रह्मपुत्रा कहाँ जो है तिब्बत से निकल के आती है और उधर ही जो है बंगाल में उसका कहानी खत्म हो जाता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? कोसी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the length of Indus river? Bharat में इंडस रिवर की क्या लेंथ है, भारत के अंदर में कितनी लंबी है, बाकी आगे पाकिस्तान में भी जाती है वो। तो भारत के अंदर में 700, 920, 1200 या 1500, तो इसका सही ऑप्शन है 700 किलोमीटर। भारत में तिब्बत नदी 700 किलोमीटर लंबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the iron ore of Baba Budan hills and Kudremukh is mainly transported to Iran, यानी कि दो आयरन ओर बाबा बुदान और कुदेरमुख कहाँ ट्रांसपोर्ट होता है इसका आयरन? ईरान जाता है। थ्रू which port, किस पोर्ट से भेजा जाता है? तो देखिए अगर आपको बाबा बुदान हिल कहाँ है और कुदेरमुख कहाँ है ये अगर आपको मालूम है तो फिर ऑप्शन आपके लिए एकदम आसान है। तो ये दोनों आपका कर्नाटक में प्रेजेंट है। तो कर्नाटक से कौन सा पोर्ट जो है निकल सकता है? जवाहर नेहरू, विशाखापत्तनम, मैंगलोर या हल्दिया। हमको लगता है कि मैंगलोर एकदम सबसे जो है मिलता जुलता नाम कर्नाटका से, बेंगलोर वहां का कैपिटल भी है, मैंगलोर बहुत फेमस जगह भी है वहां। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो गया? मैंगलोर पोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैक्सिमम सूट। सूट का मतलब होता है कालिख जिसको हम लोग कहते हैं। जैसे जो है कोई भी कोई चीज हम लोग जलाते हैं, मोमबत्ती जलाते हैं तो उसमें से काला काला जो है ऊपर में कालिख निकलता है, तो वो कालिख का ही बात है। तो maximum soot is released from which of the following sources, किस सोर्स से सबसे ज्यादा कालिख निकलती है? सीएनजी व्हीकल, सीएनजी तो बेचारा शुद्ध प्राणी है तो इसमें से तो कालिख ज्यादा नहीं निकलेगा। पेट्रोल, थर्मल पावर प्लांट और डीजल व्हीकल में जो है हो सकता है कोई, तो इसका सही ऑप्शन है थर्मल पावर प्लांट। सबसे ज्यादा कालिख जो है सूट जो है थर्मल पावर प्लांट से ही निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bhakra, Bhakra Nangal dam is a joint venture. Joint venture मतलब कि मिला जुला कार्यक्रम of which among the following state, यानी भाखरा नांगल डैम किन राज्यों का कंबाइंड प्रोजेक्ट है? पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में से आपको चुनना है। तो ये तीनों का कंबाइंड प्रोजेक्ट है, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान का। तो सही ऑप्शन हो जाएगा D, Punjab, Haryana and Rajasthan.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following was primary reason for setting up Damodar Valley Corporation? Damodar Valley Corporation बनाने के पीछे क्या कारण है? फिश कल्चर, मछली पालन करना था, पावर जनरेशन, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना है, बाढ़ को कंट्रोल करना है या टूरिज्म को बढ़ावा देना है। तो इसका सही ऑप्शन है फ्लड कंट्रोल, बाढ़ कंट्रोल करने के लिए बनाया गया था। अमेरिका में भी ऐसे ही एक नदी है, नाम निकल रहा है दिमाग से, उस नदी के तर्ज पे वहां भी नदी से बाढ़ आती थी तो वहां भी उस नदी के नाम पे ही एक कॉर्पोरेशन बनाया गया था। तो उसी तर्ज पे गोदावरी के लिए भी ये काम, सॉरी दामोदर के लिए भी ये काम किया गया है। तो फ्लड कंट्रोल के लिए ये काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state has per hectare highest consumption? Per hectare highest consumption of fertilizer, यानी सबसे ज्यादा फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल कहाँ होता है? खेतों के हिसाब से, यानी जितना ज्यादा खेत उस हिसाब से, ऐसे नहीं कि सबसे ज्यादा कहाँ होता है, खाली नहीं। तो सबसे ज्यादा कहाँ होता है? गुजरात में, पंजाब में, वेस्ट बंगाल में या बिहार में? तो सही ऑप्शन है पंजाब। पंजाब में फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है पर हेक्टेयर के हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in terms of total length of roads? Roads के मामले में भारत का क्या रैंक है पूरी दुनिया में? तो भारत दूसरे नंबर पे है, दूसरे नंबर पे, पहले नंबर पे अमेरिका है और दूसरे नंबर पे जो सबसे ज्यादा सड़कें हैं वो कहाँ है? भारत में है। Next question, Kokborok is the official language of which of the following state of India? Kokborok Bharat के किस राज्य का ऑफिशियल लैंग्वेज है? ऑप्शन है आपका आसाम, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम। और इसका सही ऑप्शन है त्रिपुरा। त्रिपुरा का है ये कोकबोरोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state of India has made rain water harvesting compulsory for all houses? सारे घरों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग बनाना जरूरी है, ऐसा किस स्टेट का नियम है? ऑप्शन हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र या तमिलनाडु। इसका सही ऑप्शन हो गया तमिलनाडु। तमिलनाडु के हर घर में रेन वाटर हार्वेस्टिंग यानी कि बारिश के पानी को संजो के रखने के लिए नियम बनाए गए हैं हर घर में। और आज का आखिरी सवाल मैच करना है, match list one with list two. List one को लिस्ट टू से मैच कराना है and select the correct answer using code given below, और सही ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो लिस्ट वन है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट और लिस्ट टू है सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहाँ होता है। तो कॉटन का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होता है गुजरात में। ग्राम यानी चना, चना का सबसे ज्यादा होता है मध्य प्रदेश में। तो वन का बी, टू का ए, वन का बी, टू का ए, वन का बी, टू का ये दोनों आगे बढ़ते हैं। ब्लैक पेपर मसाला केरल में सबसे ज़्यादा होता है, तो बच गया कौन? पाइनएप्पल, वेस्ट बंगाल। तो थ्री का डी और फोर का सी, तो थ्री का डी फोर का सी, यानी ये वाला आपका सही ऑप्शन ए हो गया। तो इस तरीके से जो है आज के क्वेश्चन सेशन को हम लोग करते हैं समाप्त। आप लोग अपनी तैयारी को कीजिए दुरुस्त और जो है पढ़िए लिखिए, बनिए आईएएस आईपीएस ऑफिसर, और साथ में जो है हमें भी सपोर्ट करते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।